दोस्तों, यदि आप लोग जसप्रीत बुमराह को एक घातक गेंदबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, आज आईपीएल 2022 के छप्पनवें मुकाबले में पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस का सामना कोलकाता नाइट राइडर्स से हुआ, जिसमें मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित शर्मा ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया। मुंबई के कप्तान रोहित शर्मा ने अपनी प्लेइंग 11 में सिर्फ एक बदलाव किया। सूर्य कुमार यादव चोट की वजह से बाकी बचे टूर्नामेंट से बाहर हो चुके हैं। ऐसे में रमनदीप सिंह को उनकी जगह टीम में शामिल किया गया है। और वहीं कोलकाता के कप्तान श्रेयस अय्यर ने अपनी टीम में पांच बदलाव किए हैं। उन्होंने अजिंक्य रहाणे, Venkatesh अय्यर, पैट कमिंस, वरुण चक्रवर्ती और शेल्डन जैक्सन को टीम में शामिल किया है। आज के इस महामुकाबले में कोलकाता की तरफ से Venkatesh Iyer और अजिंक्य रहाणे ने पारी की शुरुआत की। दोनों ने दो ओवर में 16 रन जोड़ लिए और दोनों बल्लेबाज काफी शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे। और चार ओवर के बाद कोलकाता ने बिना कोई विकेट गंवाए इकतीस रन बना लिए थे। उस टाइम Venkatesh Iyer 16 गेंदों पर 20 रन बनाकर खेल रहे थे तो रहाणे 8 गेंदों पर 9 रन बनाकर खेल रहे थे। छह ओवर के बाद कोलकाता नाइट राइडर्स ने एक विकेट गंवाकर चौंसठ रन बना लिए थे। यह इस सीजन का कोलकाता का सर्वश्रेष्ठ पावर प्ले रहा है। इससे पहले उन्होंने ब्रेबोर्न में राजस्थान के खिलाफ एक विकेट गंवाकर सत्तावन रन बनाए थे। आज के इस महामुकाबले में तूफानी बल्लेबाजी कर रहे Venkatesh Iyer को कुमार कार्तिकेय ने डैनियल सैम्स के हाथों कैच कराया। Venkatesh Iyer ने 24 गेंदों पर तीन चौके और चार छक्के की मदद से तैंतालीस रन बनाए और आउट हो गए। Venkatesh Iyer और रहाणे के बीच 60 रनों की ओपनिंग साझेदारी हुई, जो कि इस सीजन कोलकाता के लिए सर्वश्रेष्ठ है। इसके बाद यदि बात की जाए तो 9 ओवर के बाद कोलकाता ने एक विकेट गंवाकर 78 रन बना लिए थे। फिलहाल उस टाइम अजिंक्य रहाणे 18 गेंदों पर 18 रन और नीतीश राणा 12 गेंदों पर 8 रन बनाकर खेल रहे थे। कोलकाता को पहला झटका Venkatesh Iyer के रूप में लगा था। 11 ओवर के बाद कोलकाता का स्कोर दो विकेट के नुकसान पर 100 रन था। फिलहाल उस टाइम नीतीश राणा 16 गेंदों पर 22 रन और श्रेयस अय्यर एक रन बनाकर खेल रहे थे। ग्यारहवें ओवर में कुमार कार्तिकेय ने अजिंक्य रहाणे को क्लीन बोल्ड कर दिया। रहाणे ने आउट होने से पहले 24 गेंदों में 25 रन की पारी खेली थी। इस पारी में उन्होंने तीन चौके लगाए थे। इस ओवर में आखिरी दो गेंदों पर नीतीश ने लगातार दो छक्के लगाए और इसके बाद 13 ओवर के बाद कोलकाता का स्कोर दो विकेट के नुकसान पर एक, एक सौ तेईस रन हो चुका था। उस टाइम नीतीश राणा तेईस गेंदों पर उनतालीस रन और श्रेयस अय्यर छह रन बनाकर खेल रहे थे। चौदहवें ओवर में कोलकाता को 123 के स्कोर पर तीसरा झटका लगा। कप्तान श्रेयस अय्यर एक बार फिर से फेल रहे, वह आठ गेंदों पर छह रन बनाकर आउट हो गए। उन्हें लेग स्पिनर मुरुगन अश्विन ने विकेटकीपर ईशान किशन के हाथों कैच कराया और इसके बाद पंद्रहवें ओवर में जसप्रीत बुमराह ने घातक गेंदबाजी की। उन्होंने इसी ओवर में कोलकाता को दो झटके दिए। पहले उन्होंने आंद्रे रसल और फिर नीतीश राणा को पवेलियन भेज दिया।
136 के स्कोर पर कोलकाता को चौथा झटका लगा और इसी ओवर में ओवर की पांचवीं गेंद पर नीतीश राणा को भी विकेटकीपर ईशान किशन के हाथों कैच आउट करा दिया। नीतीश राणा ने 26 गेंदों पर 43 रन बनाए और उसके बाद आउट हो गए। इस पारी में उन्होंने तीन चौके और चार छक्के लगाए। 15 ओवर के बाद कोलकाता का स्कोर पांच विकेट के नुकसान पर 140 रन था। इसके बाद जसप्रीत बुमराह ने पारी के 18वें ओवर में शेल्डन जैक्सन, पैट कमिंस और सुनील नारायण को पवेलियन भेज दिया। शेल्डन पांच रन बना सके तो वहीं नारायण और कमिंस खाता खोले बिना पवेलियन लौट गए। बुमराह अब तक तीन ओवर में नौ रन देकर पांच विकेट ले चुके थे। जसप्रीत बुमराह ने अठारहवें ओवर में एक भी रन नहीं दिया और यह ओवर मेडन ओवर फेंका। इसके बाद उन्नीसवें ओवर में कोलकाता को नौवां झटका लगा। डैनियल सैम्स ने टिम साउदी को कायरन पोलार्ड के हाथों कैच कराया। साउदी शून्य पर आउट हो गए। और इसके बाद यदि बात की जाए तो कोलकाता नाइट राइडर्स ने मुंबई इंडियंस के सामने एक रन का लक्ष्य रखा। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए कोलकाता ने 20 ओवर में 9 विकेट गंवाकर एक सौ पैंसठ रन बनाए। तेरह ओवर तक कोलकाता की टीम मजबूत स्थिति में थी और तेईस, एक सौ तेईस रन पर सिर्फ दो विकेट ही गंवाए थे। इसके बाद कप्तान श्रेयस अय्यर ने अपना विकेट गंवाया और फिर जसप्रीत बुमराह ने कहर ढा दिया। बुमराह ने चार ओवर के स्पेल में दस रन दिए और पांच विकेट झटके। तो दोस्तों ये थे पहली इनिंग के हाईलाइट टर्निंग पॉइंट जिनको मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दिया। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा।